सिर्फ सेलेक्टर्स को कहते हैं कि इससे पीछे हट जाओ, और जब तुम इससे पीछे हट जाओगे तो फिर पाकिस्तान की अवाम जाने, हम जाने और इमरान खान जाने।
अगर इस हुकूमत को मजीद वक्त दिया गया तो खुदा ना खास्ता, खुदा ना खास्ता ये लोग मुल्क का बेड़ा गर्क कर देंगे। जब मैं लॉन्ग मार्च का कॉल दे देता हूं तो आप दमादम मस्त कलंदर, दमादम मस्त कलंदर का नारा लगाकर और हम इस कठपुतली को भगाएंगे।
ये मुल्क चलाने वाले नहीं हैं, ये क्रिकेट टीम वाले हैं। मुल्क चलाने के लिए कुछ और गुर चाहिए कि या मुल्क चला लो या नैब चला लो। हमने जेलें भरनी होगी और जेलें भरने के लिए हम तैयार हैं।
उन्होंने जिंदगी में कभी एक दिन अपना किचन भी खुद नहीं चलाया कि वो तो अपने अब्बू के पास रहती थी।
लॉन्ग मार्च में और लॉन्ग मार्च में फर्क होता है। लॉन्ग मार्च लॉन्ग मार्च होता है और लॉन्ग मार्च लॉन्ग मार्च होता है। ये जियाउल हक के पालशी और मालशी हैं और जीएचक्यू के गेट नंबर चार की पैदावार है। पाकिस्तान की फौज अजीम फौज है, वो सियासत में ना थी ना है ना आएगी, जमहूरियत के साथ थी, है और रहेगी।
यकम जनवरी को सरबराही इजलास होगा।
इस्तीफे आपके पास कब तक जमा कराए जाने का इम्कान?
तकरीबन हो चुके हैं।
दीगर जमातों के भी हुए हैं आपके पास?
जी, वो, वो अपने अपने पार्टी लीडर के पास जमा होंगे।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम DNA के साथ मैं हूं salim bokhari और मेरे साथ वीडियो लिंक पर मौजूद हैं जनाब mubashir luqman साहब। mubashir luqman अक्सर सेहत की गरज से मुल्क के बाहर जाते रहते हैं और उनके तजर्बात से हम बहुत इस्तिफ़ादा हासिल करते रहते हैं। इससे पहले कि उनसे गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ हो, मैं आपको चंद जो मौजू आज हम जिसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे उनसे उनकी कुछ आ, मैं मौज़ूआत जो है उसके हवाले से बताता चलूँ। पीपल्स पार्टी का जलसा था मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद की बरसी के सिलसिले में गढ़ी खुदा बख्श में, जो एक तरह से हाईजैक होकर पीडीएम का जलसा बन गया और वहाँ जिस किस्म की हॉस्टाइल तकरीर हुई उसके उसके आपने कुछ झलकें तो देख ली हैं। एक दो बातें मैं आपसे शेयर कर लेता हूँ। वहाँ कहा गया पीछे हट जाओ फिर अवाम जाने हम जाने और इमरान खान जाने। दूसरी तरफ इमरान खान साहब अपने मशीरों से और अपने जो तर्जुमान हैं उनसे बहुत नाला हैं। उनका ख्याल ये है कि जो अपोजिशन की कैंपेन चल रही है उसके ऊपर इफ़ेक्टिव जवाब जो है उनकी तरफ से नहीं दिया जा रहा। और maulana जो हैं वो तो तुल गए हैं अब कि वो इस्तीफ़ों की सियासत करेंगे। उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा कि पहली जनवरी को जो इजलास होगा पीडीएम का, उसके अंदर जो भी लोग तशरीफ़ लाएँ, जो ख़ास तौर से पार्टी हेड आएंगे, वो अपने अपने अरकान असम्बली के इस्तीफ़े साथ लेके आएँ।
दूसरी तरफ ग्रैंड नेशनल डायलॉग की बात हो रही है, लेकिन ये पता नहीं चल रहा है कि ये डायलॉग कौन करेगा, किससे करेगा और कब होगा। फिर पंजाब में जो जुराइम की का लेवल है वो इस कदर बढ़ गया है कि अब तो आम आदमी भी सवाल उठाने लगा है कि ये जो मनपसंद इंतज़ामिया थी प्राइम मिनिस्टर साहब की, और वो जो वसीम अकरम प्लस और उनके मनपसंद सी सी पी ओ थे उमर शेख, उनकी मौजूदगी में क्राइम का ये क्या हाल हो रहा है। अभी मुल्तान के अंदर एक बच्ची के साथ इसी तरह की ज़्यादती हुई और उसके बाद उसका कत्ल हुआ, और फिर आज जो है इसी तरीके से एक सात साल बच्ची के साथ ये सब कुछ हो रहा है। ये क्यों हो रहा है, इसके बारे में हम तफसील से गुफ्तगू करेंगे। फिर हमारा मौजू होगा कि जो कश्मीर के अंदर जुल्म हो सितम हो रहा है, अब एक नया सिलसिला वहाँ शुरू हुआ है कि अगवा करके लोगों को, जो ख़ास तौर से नौजवान कश्मीरी हैं, उनको कत्ल कर दिया जाता है और ये कहा जाता है कि ये तो दहशतगर्द थे। ये प्रिसाइसली हमारे मौज़ूआत हैं। चलते हैं mubashir luqman साहब की तरफ। मुबशर, कल जो जलसा हुआ वो हमने देख लिया, मेरे ख्याल से वहाँ जितनी भी तकरीरें हुई थी वो बहुत हॉस्टाइल थी, लेकिन पहले आपका इनपुट ले लेते हैं, फिर उसके बाद मैं आपके साथ शेयर करूँगा इस गुफ्तगू को। जी मुबशर साहब।
साहब, पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका, thank you very much for having me. दूसरी दूसरी बात मैं बताता हूँ कि आप लोगों का जो प्रोपेगेंडा है ये ख़त्म ही नहीं होता। अगर आपका और बाकी दीगर एंकरों का बस चले तो हुकूमत कल वापस चली जाए और पता नहीं फिर कौन आ जाए ऊपर दोबारा, वही तीसरी बारी मुल्क को लूटने वाले और दूसरी बारी मुल्क में गदर मचाने वाले वही लोग आप चाहते हैं तो आते रहें, ठीक है। इतना हॉस्टाइल प्रोपेगेंडा आपका, मैं पिछले तीन हफ्ते से सुन रहा हूँ कि पाकिस्तानियों को दुबई के वीजे बंद हैं, पाकिस्तानी ब्लॉक्ड हैं, पाकिस्तानी ये हैं। मैं कल पी के टू ज़ीरो थ्री पे लाहौर से डायरेक्ट दुबई आया हूँ, एक सौ बारह पैसेंजर थे उसमें और सारे लाहौर से आए हुए थे। और मैंने हर एक से जा जा के पूछा आपके पास बाहर का पासपोर्ट है, अमेरिकन पासपोर्ट है, कोई कैनेडियन पासपोर्ट है, तो मेजोरिटी ने मुझे बताया कि नहीं पाकिस्तानी पासपोर्ट है। यार आप पर वहाँ पे बड़ा मशहूर किया हुआ है कि हमारे लिए तो ये हो गया, तो हमारे लिए तो दरवाजे बंद हो गए, वो हो गया। तो पहले तो मैं ये बता दूं कि वो खबरें गलत है। मैं खुद अपनी फैमिली के साथ यहाँ बैठा हूँ, मैं अकेला भी नहीं हूँ कि आप कहें कि भाई आपको तो किसी ने अज़राए तफन्नुन बुला लिया होगा। मेरे बच्चे भी हैं यहाँ पे, हम फिर भी रहे हैं। छः घंटे का हमें आठ घंटे का उन्होंने दिया कि कोविड टेस्ट के बाद अभी वो रिपोर्ट्स आ गई हैं कि जी आप फिरें, और ये कल चौबीस घंटे नहीं हुए। जहाँ तक हॉस्टाइल बातों की ताल्लुक है तो सबसे पहले मैं माजरत के साथ मरियम नवाज आप मुझे बता रहे हैं हॉस्टाइल, जिसे जिंदगी में अपना किचन एक दिन नहीं चलाया वो ये मुल्क चलाएगी, जिसको ये नहीं पता कि आटे दाल का भाव क्या है, जिसको ये नहीं पता मूंग की दाल कैसे बनानी है, माश की दाल कैसे पकानी है, आटा कैसे गूंदना है, वो आके बताएगी मुल्क में हुकूमत को कैसे गूंदना है। और आपके फेवरेट वो बिलावल साहब, और बिलावल साहब को कहें पहले खुद तो नौकरी कर लें, फिर लोगों को भी नौकरी दिला लेंगे और इतनी नौकरों को नौकरियां दिलवा देंगे। देखें इन लोगों का क्या एक्सपर्टीज है सिवाय इसके कि ये किसी के घर में पैदा हो गए हैं। अब ये तीसरी जनरेशन मौरूसी सियासत जो है वो इससे तो बुरी एग्जाम्पल तो पूरी दुनिया में कहीं नहीं है। हमें हमें देखना ये है कि ये हॉस्टाइल जरूर है। मैं इनमें सबसे ज्यादा अहमियत दो लोगों को दे रहा हूँ जो आपने मुझे सुनाए, शॉर्ट सुनाए और जो आपने बात की, एक जनाब आसिफ अली जरदारी साहब को और एक maulana fazal ur rehman को, दोनों बहुत ज़हीन लोग हैं और ज़ीरक सियासतदान हैं, इनकी बात को मैं आसानी से नहीं ले सकता। लेकिन जरदारी साहब ने ऐसी कोई बात नहीं की जिससे हुकूमत जो है वो मुझे जाती हुई नजर आई और मुझे लगे कि उन्होंने कोई गैर सियासी बात कर दी, उन्होंने ऐसी कोई बात नहीं की। maulana की बात से मुझे लगता है कि वो हुकूमत को घर भेजना चाहते हैं, कहीं पर रेस्ट नहीं करना चाहते। और ये मैं बुखारी साहब आपको मैं गुज़िश्ता पूरा हफ्ता मैं आपको यही मिन्नत समाजत करता रहा हूँ कि maulana की बॉडी लैंग्वेज को देखें, ये हुकूमत के लिए मुझे अच्छी नज़र नहीं आ रही। और जहाँ तक इमरान खान का ताल्लुक है, सॉरी अपना उनके स्पोक्स पर्सन के लिए, तो वो तो उनको कोई इतराज़ नहीं होना चाहिए उन पे, क्योंकि जो टेक्नोक्रेट स्पोक्स पर्सन है वो डिफेंड ही नहीं कर सकता हुकूमत को। इमरान खान को चाहिए अपने पार्टी के लोगों की क्लास लें जो इलेक्शन जीत के आए हुए हैं, कि वो क्यों नहीं डिफेंड करे हुकूमत को आके, वो क्यों पीपल्स पार्टी और नून के सामने अच्छा बने हुए हैं और स्पोक्स पर्सन को बुरा करवा रहे हैं।
अब आप मुझे ज़रा जवाबा गज़ल का मौका दे देंगे, आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। पहली बात तो यह है कि आपने ये कहा कि हम एंकर जो हैं वो ये कर रहे हैं और वो कर रहे हैं, ये वही रोल है जो आप अक्सर करते रहे हैं, सिर्फ पार्टियां बदल जाती हैं, उसके साथ रोल जो है वो तश्कील पाते हैं।
नहीं, नहीं, तो
तो आपका नहीं नहीं आप उस पार्टी के साथ जितना खड़े हैं, मैं आपको मेरे ख्याल से आपसे ज़्यादा इसलिए जानता हूँ कि बतालीस साल से मेरा और आपका ताल्लुक है। तो ये आपने ताना जो मुझे दिया है मैं आपको वापस लौटा रहा हूँ, इसको आप रिसीव कर लें और इससे आगे ना बढ़ें तो बेहतर होगा। दूसरी बात देखिए, गुजारिश ये है कि हमारा पहले तो काम नहीं है ये कि हम ये प्रोपेगेंडा करें पार्टियों का बैठ के इन इस फोरम पर जहां हम बैठे हैं। हमारे सामने हमारे सामने तो मैं मैं बताता हूँ ना, ज़रा आप सुन लेना। अब आप हमारे सामने तो खबरें रखी होती हैं, उन खबरों के ऊपर हमने कोशिश करनी होती है तज्जिया करने की। हमें पार्टी प्रोपेगेंडिस्ट बनने की ज़रूरत नहीं है।
लीडर है जब तक आप और हम इनको दिखा रहे हैं अपने प्रोग्राम।
देखिए गुजारिश ये है,
मीडिया बॉयकॉट करते हैं, मैं देखता हूँ कितने बड़े लीडर।
देखिए ये तो फिर सबके बारे में है ना कि मैं अब इसके ऊपर ज़्यादा जाना नहीं चाहता, दो चार बातें मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ। पहली बात तो यह है कि जो ये कहा गया कि जी उसने एक दिन किचन नहीं चलाया है, वो बाकी जो इस वक्त अरबाब इक़्तिदार हैं उन्होंने कितने किचन चलाए हैं वो तो मैं आपसे किसी वक्त पूछूंगा जब आप मेरे सामने बैठे होंगे। <laughs> लेकिन ये कि जो प्राइम मिनिस्टर ख़ुद अपना इकरार कर रहा हो कि मुझे तो पता ही नहीं था कि ये फिगर गेम क्या होती है, मुझे तो पता ही नहीं था ये इकॉनमी क्या होती है, मैं तो ट्रेनिंग में हूँ, मैं तो उनको लिख लेना चाहिए माथे के ऊपर बड़ा सा लाल।
साहब, मियाँ साहब की तकरीर सुनी ना आपने, जो तीसरी बार ये हुकूमत में आए थे तो उन्होंने कहा था हमें तो समझ ही नहीं आ रही, एक साल ऐसे ही गुजर गया और पता नहीं तीसरी बार वज़ीर आज़म थे, आप कुछ कह रहे वो मुबशर वो भोला बादशाह,
यार। वो तो वो तो मुबशर वो तो उनकी भोला बादशाही को तो आप उनकी भोला बादशाही को आप एक तरफ रखते हैं, मैं तो उसकी बात कर रहा हूँ जो नया पाकिस्तान बनाने आया था, जिसका ख्याल ये था कि नब्बे दिन में मैं पहले सुन तो लेना आप, थोड़ी सी पेशेंस रखें ना जनाब, थोड़ी सी पेशेंस रखें ना जरा, सुन तो लेना।
बोला ना उसने, हूँ पीटीआई का।
आप पेशेंस रखें, ज़रा सुन लें तसल्ली से। ना नब्बे दिन के अंदर इकॉनमी ठीक हुई, ना नब्बे दिन में करप्शन ख़त्म हुई, ना जो दस अरब रुपए रोज़ाना की करप्शन होती थी वो पता नहीं कहाँ गई, कौन से ख़जाने में जमा हो रही है इस वक्त।
हाँ, अच्छा ठीक।
तो ये सारी बातें जो है ना, ये सबके साथ एक सी हैं। उनकी तो फिर कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड है ना, जो इस वक्त मौजूद हैं लोग, उनकी क्या पॉलिटिकल बैकग्राउंड है वो भी
उनका पॉलिटिकल बैकग्राउंड क्या ज़ियाउल हक है? उनका पॉलिटिकल बैकग्राउंड गुलाम जिलानी है?
भाई सुन तो ले पहले। नहीं नहीं, वो फर्क फर्क सिर्फ नाम, मुबशर नाम बदल गया सिर्फ यार।
नहीं, ये तो पॉलिटिकल बैकग्राउंड है ना हुआ।
ये भी उसी तरीके से परवरदा थे जनरल मुशर्रफ के, आप भूल रहे हैं। उनका जो रेफरेंडम था उसके चीफ कोऑर्डिनेटर थे, फॉर गॉड सेक।
थे थे लेकिन उन्होंने माफी मांगी थी।
और माफी मांगने से कोई जुर्म खत्म हो जाए मुबशर, माफी मांगने से जुर्म खत्म नहीं होता।
नवाज शरीफ ने आज तक माफी नहीं मांगी।
आप भी कह देंगे बुखारी साहब मैं आपसे माफ़ी चाहता हूँ इसलिए कि मेरे मुंह से ये निकल गया था, तो उससे उससे आपकी बात कही नहीं जाती।
बुखारी साहब, अगर मैं आपको अपोलोजाइज करूंगा, अगर मैं आपसे माफी मांगूंगा तो आप खत्म कर देंगे।
देखें, आपने आपने वापस आके मुझे कहना है बुखारी साहब मुझे माफ़ कर दीजिए, वो मेरे मुंह से निकल गई थी बात, क्योंकि आप अच्छे आदमी हैं बेसिकली, लेकिन कभी कभी आप इसी तरह के शॉट खेलते हैं जिस तरह का आपका प्राइम मिनिस्टर खेल रहा है।
ये हमारी रिवायत है, आप करेंगे माफ? <laughs>
तो मेरे ख्याल से इसमें जाने की बजाय हम फिर आ जाते हैं उसके ऊपर कि सियासी मंजरनामा क्या है, हम उसको इंटरप्रेट कर लेते हैं बजाय इसके कि हम अपने अपने फतावे जारी करें और उसमें कोशिश करें अपने आप को बहुत बड़ा पॉलिटिकल साइंटिस्ट साबित करने की। तो जो तकारीर हुई हैं, पहली बात तो ये कि मुझे इस बात पे एतराज़ ज़रूर है कि ये जलसा था बेनज़ीर भुट्टो की बरसी मनाने के लिए और ये हाईजैक हो गया, और उसके बाद जो कुछ वहाँ कहा गया वो मेरे ख्याल से तवज्जो तलब इसलिए ज़रूर है कि देखिए, जो ज़रदारी साहब आपने कहा कि उन्होंने ऐसी कोई बात नहीं की है, उन्होंने इसमें अंदर एक जुमला बोला कि मैंने एक जर्नल को प्रेसिडेंट हाउस से निकाला था, मुझसे सीख लो, मुझे ये सारे फ़न आते हैं। ये इशारा किस तरफ है mubashir luqman साहब, आप बहुत अच्छी तरह से इसको जानते हैं। और दूसरी बात ये कि जी मुझे पता है, मुझे मुझे पता है आप अच्छी तरह से जानते हैं जी,
बड़ी अच्छी तरह और बिल्कुल सही कह रहे हैं। मैं आपको एक बात बताता हूँ, मैं आपको एक बात, मैं एक फर्क बताता हूँ, मैं फर्क बताता हूँ आपको क्या। देखिए, जरदारी साहब में आप एक कमाल की बात देखेंगे, वो तमाम इख्तलाफात के बावजूद वो तमीज़ का पहलू जो है वो अपने दामन से नहीं छोड़ते। वो तू तड़ाक नहीं करते, वो किसी को गालम गलोच नहीं करते, धमकियां नहीं देते। जिसने करना होता है वो करके दिखा रहे थे, उन्होंने दिखाया हुआ है, उन्होंने दिखाया हुआ है, तो उनकी बात में दम है। ये जो बच्चे कल के हैं, ये हर एक का जो नाम जिस उछाल रहे हैं, मेरे पास उसकी भी वीडियो आ गई, मेरे पास उसकी भी वीडियो आ गई। अरे भाई, तुम किस किस्म की वीडियोस जमा करके बैठी हुई हो? हम तो अपने बच्चों को मना करते हैं ऐसी वीडियोस मत देखो, तुम उनको लाइब्रेरी बना के बैठी हुई हो।
लेकिन मुबशर आप ये नहीं बता रहे कि वो जिनकी वीडियो बनती है कि उनको भी तो एडवाइस कर देना कि खुदा के वास्ते कुछ शर्म करो यार, आप आप फलां जगह जज थे, आप शराब पी के डांस कर रहे हैं, उनको भी तो मशवरा देना कुछ।
ऐसा तो नहीं करते ना बुखारी साहब। और मैं कह रहा हूं कि उनको उनको यही मैं कह सकता हूं, मैं मैं तो सिर्फ अपनी जात के अपनी अप, मैं सिर्फ अपनी जात तक अल्लाह का शुक्र अदा कर सकता हूँ कि हमारे बड़े होने से पहले स्मार्टफोन नहीं आए थे। ये अल्लाह का शुक्र है, वरना पता नहीं क्या क्या होता वहां पे और क्या क्या नहीं होता।
एनीवे मुबशर साहब आपसे भी गुफ्तगू जारी रहती है।
लेकिन
नाज़रीन इस वक्त एक ब्रेक के लिए कहा जा रहा है, चलते हैं एक ब्रेक के लिए। तो mubashir luqman के साथ फिर इसी तरह से चोंच से चोंच फंसी रहेगी। चलते हैं एक ब्रेक के लिए।
Welcome back नाज़रीन। गुफ्तगू कर रहे थे हम जो पीपल्स पार्टी का जलसा था गढ़ी खुदा बख्श में, और वहाँ जो तकरीरें हुई उनकी हॉस्टिलिटी के ऊपर mubashir luqman साहब भी अपना इनपुट दे रहे थे। आ, आ, अब मेरे ख्याल से बात कर लेते हैं हम, चूँकि ये बात वहाँ से पहले से शुरू हुई हुई है, वहाँ भी हुई है और आइंदा भी ये चंद दिनों में होने वाली है, वो है इस्तीफ़ों की सियासत। इस्तीफ़े दो, इस्तीफ़े लो, इस्तीफ़े भेजो, इस्तीफ़े लाओ, ये गुफ्तगू हम सुन रहे हैं। पीडीएम ने मेरे ख्याल से जो एपीसी हुई थी उसकी सबसे पहली, उसके अंदर जो छब्बीस निकात थे उसके अंदर भी इस्तीफ़ों की को एक ऑप्शन के तौर पे, बल्कि आखिरी ऑप्शन के तौर पे रखा था।
सर अभी यही ले लें आप
हमने देखा कि पिछले जो जो चंद हफ्तों में जो जलसे होते रहे पीडीएम के, उनमें भी तमाम में ये इस्तीफ़ों की बात दोहराई जाती रही।
और इसी पे ब्लूटूथ वगैरह।
और अब तो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में maulana fazal ur rehman ने कह दिया है कि यकम जनवरी को जो इजलास है पीडीएम का, उसमें आप आएँ तो साथ अपने इस्तीफ़े लेके आएँ। अब देखना यह है कि जो तमाम कंपोनेंट पार्टीज़ हैं वो अपने इस्तीफ़े देती हैं कि नहीं। पीपल्स पार्टी के हवाले से बहुत सी रिजर्वेशंस हैं। आसिफ जरदारी साहब ने भी मेरे ख्याल से कल अपनी तकरीर में भी एक इशारा दिया है। उससे पहले उन्होंने टेलीफोन करके maulana fazal ur rehman साहब को और मियाँ नवाज शरीफ साहब को बताया था कि अगर हमने फील्ड ओपन छोड़ दी सेनेट के इलेक्शन की और ज़िमनी इलेक्शन की तो उससे हमारा नुकसान होगा। उनकी बात किसी हद तक मतलब है वो दुरुस्त भी है, क्योंकि अगर मैदान खुला छोड़ देते हैं तो फिर उन हुकूमत के लिए ये इलेक्शन कराना ना सिर्फ आसान होगा, बल्कि वो मेजॉरिटी जो उनको दरकार है ताकि लेजिस्लेशन हो सके दोनों हाउसेज़ में, अपर हाउस और लोअर हाउस में, वो मुमकिन हो जाएगा अगर बाई इलेक्शन करा दिए जाते हैं तो। इस वक्त इसके ऊपर ये पेशन गोई करना कि सारे इस्तीफ़े आ जाएंगे कि नहीं, वो तो मुश्किल है, लेकिन अभी तक किसी भी पार्टी ने ये नहीं कहा है। और अगर ऐसी ही है सूरत हाल और इस्तीफ़े सारे आ जाते हैं और वो बाद में दे भी दिए जाते हैं और स्पीकर को भेज दिए जाते हैं, तो एक अजीब व गरीब किस्म का सिनारियो, मैं समझता हूँ एक तरह का पॉलिटिकल क्योस अगर नहीं है तो पॉलिटिकल एम्पास ज़रूर होगा कि फिर वहाँ से रास्ता किस गली की तरफ निकलेगा। इस पर मेरे ख्याल से इनपुट लेते हैं जब mubashir luqman साहब से। जी Mubashir, how do you see this इस्तीफ़ा पॉलिटिक्स?
बुखारी साहब, मैंने आपकी क्योंकि लास्ट में से बात सुनी है, पहले आवाज़ कटी हुई थी लेकिन मुझे समझ आ गई है होपफुली। मैं कहता हूँ ये डेंजरस है, ये डेंजरस है। अच्छा, मैं इसको बिल्कुल तीसरी नज़र से देखूंगा। एक तो नज़र हुकूमत की है कि जिसमें कहते हैं कुछ नहीं होता, हम बाई इलेक्शन करा लेंगे। एक ऑपोजिशन की है जिसमें वो कहते हैं कि जी हम इसके ऊपर सेनेट के इलेक्शन रोक लेंगे। मैं तीसरी एक बात आपको बताता हूँ कि पूरी दुनिया में आपका जो इलेक्टोरेट है, इलेक्टोरल सिस्टम है, उसका मजाक उड़ जाएगा कि अगर लोग सिटिंग पोजीशंस में वहां से रिजाइन कर देते हैं और इन मास रिजाइन करते हैं तो हम बाकी दुनिया को क्या बताएंगे कि हमारी कितनी लेजिटिमेसी है हमारे पॉलिटिकल सेटअप की।
तो देखें, मैस इस्तीफे जो है ना, उनका कभी फ़ायदा नहीं, उनका नुकसान ही होगा, चाहे वो थोड़ी देर पहले हो चाहे थोड़ी देर के बाद हो। और ये एक बहुत बड़ी थ्रेट है और ये गवर्नमेंट की नर्व्स पे खेलना शुरू हो गई है। ये बात, बहुत सी चीज़ें जो मैं गवर्नमेंट की बातें बातें सुन रहा हूँ, मुझे लगता है कि रिएक्टिव बातें कर रहे हैं और मैं समझता हूँ कि they should have been proactive. मैं ये आज नहीं, उनको एक साल से ये बात कह रहा हूँ। और अब
मुबशर, अगर आपको मैं एक माजी का हवाला दूँ, अगर आप इजाज़त देंगे तो आपको याद होगा पीटीआई ने भी तो इस्तीफ़े दिए थे ना, चौंतीस लोग अरकान थे उसके, चौंतीस के चौंतीस ने अपने रेजिग्नेशन भेज दिए थे, फिर वापस भी ले लिए थे, फिर सारी वो तनख्वाहें मराआत वगैरह भी ले ली। तो प्रेसिडेंट तो ख़ुद इसी हुकूमत ने जो है ये कायम किया था। इससे पहले अगर हम पिछली सत्तर साल की सियासी तारीख देखें तो उसमें ऐसी कोई सूरत हाल, इस नौइयत की कोई सूरत हाल हमको नहीं मिलती है। तो ये इस्तीफ़ों के हवाले से जो बात हो रही है वो आप ठीक कह रहे हैं कि उसका नुकसान या तो फ़ौरन होगा या आने वाले वक्त में होगा, किसी न किसी वक्त नुकसान ज़रूर होगा, लेकिन नुकसान किसका होगा? इस वक्त अपोजिशन जो है वो तो जो विच हंट चल रही है, जो केसेस हैं सही हैं गलत हैं, ये तो एक अलग डिबेट है, उनसे तंग आई हुई है, मेरे ख्याल से नाला है उससे, और इसीलिए जो हतमी तौर पे वो ये इस्तीफ़ों की बात कर रहे हैं। मैं ये मुझे ये परेशानी है कि ये इस्तीफ़ों की पॉलिटिक्स किस मंतकी अंजाम को पहुंचेगी और क्या इसको प्रीएम्प्ट करने का कोई तरीक़ाकार मौजूद है कि नहीं। हम सुन रहे हैं ग्रैंड नेशनल डायलॉग की बात हो रही है, हम सुन रहे हैं बैक ट्रैक टू पॉलिसी जो है वो उसके ऊपर अमल पैरा हो गई हो गई है, हुकूमत भी हो गई है और अपोजिशन भी। तो ये सारा मंजरनामा जो है इसको how would you sum up? ये मैं मैं सवाल नहीं दे, मैं आपको राय दे रहा हूं अपनी कि मेरे ख्याल से ji,
बात यह है कि ये रोडेशिया से तो मुज़ाकरा, I know I know problem यह है कि ये रोडेशिया से या किसी ऐसे मुल्क से तो हमारे बातचीत नहीं होनी ना कि हम बैकडोर बात करें। आप पॉलिटिकल पार्टीज हैं, फ्रंट एंड पे आके इनको बात करनी चाहिए। प्रॉब्लम यह है कि ग्रैंड डायलॉग भी होगा किससे, अगर वो गवर्नमेंट को मानते नहीं है और कहते हैं हमने फौज से करना, फौज का जमहूरियत में हक कोई नहीं है, उनका कोई ताल्लुक नहीं है उसमें, तो ग्रैंड डायलॉग होगा किससे? तो मुझे मुझे लग रहा है कि ये बंद गली में जा रही है चीज़ और maulana fazal ur rehman जो है वो इसमें अचीव कर रहे हैं, क्योंकि ये सिर्फ maulana fazal ur rehman चाहते हैं कि हर तरह स्टेटस को हो जाए और वो एक शोर शराबा हो सके और उससे उसे नुकसान सिर्फ हुकूमत को होगा। जी मैं आपको एक बात बता दूं, इस्तीफे आ जाएं, इस्तीफे नहीं आते, लॉन्ग मार्च हो, लॉन्ग मार्च नहीं हो, धरना हो, धरना ना हो, हुकूमत ये मैं मानता हूँ इन चीज़ों से गिरेगी नहीं, हिल बहुत ज़रूर जाएगी और बहुत बुरी तरह। और अगर किसी का नुकसान होगा तो सिर्फ उसमें हुकूमत का नुकसान होगा, उसमें अपोजिशन का नुकसान नहीं है।
मगर हुकूमत अपने नुकसान नुकसान से बचने के लिए कुछ कर भी तो नहीं रही ना।
अपोजिशन का
हम देख रहे हैं कि सवाए रेटरिक के या जो उनके तर्जुमान सुबह से शाम तक बैठ के उनकी ऐसी तैसी करते रहते हैं, उसके अलावा आप ये देखिए कोई कंक्रीट एफर्ट नहीं नज़र आती है किसी तरफ भी इस सूरत हाल को संभाला देने के लिए, इस सूरत हाल की तबाह तबाहकारियों से बचने के लिए।
देख, ये मैं मानता हूँ, ये मैं मानता हूँ कि इसमें इसमें बचगाना तरीके से इसको डील कर रहे हैं और हम वन लाइनर्स में रिडिक्यूल कर रहे हैं। मुझे याद है कि जब आपने पिछले इस्तीफों का हवाला दिया, अयाज सादिक साहब स्पीकर थे असेंबली के, तो अयाज सादिक साहब ने बड़ा एक मेच्योर रोल उसमें प्ले किया था और उन्होंने इस्तीफों को और जो गवर्नमेंट की डिमांड्स थी उनको अलग अलग रखा। उन्होंने कहा मैं एक स्पीकर हूँ और मुझे मेंबर्स को फर्दन फर्दन मिलना है, जो एक आईनी हैसियत है उसके बाद मैं उनको एक्सेप्ट करूंगा। उन्होंने बचाया था। तो अगर पिछली हुकूमत में
यहाँ तो तर्जमान जो हैं, यहाँ तो मुबशर तर्जमान जो हैं वो हाथ पे हार मार के पहलवानों की तरह से कह रहे हैं कि आप यूं भेजें और यूं एक्सेप्ट हुए लें और फिर उसके बाद देखें क्या तमाशा लगता है। ये रवैया,
प्रॉब्लम है कि तर्जुमान ने इलेक्शन नहीं लड़ना, तर्जुमान ने उस
वो तर्जमान तो मेजॉरिटी जो है वैसे ही अनइलेक्टेड है उनमें से, तो उन्होंने क्या इलेक्शन लड़ना है, ना वो लड़ सकते हैं ना वो लड़े हैं।
यानी हालत से गुजरना नहीं है। जी हाँ, उन्होंने इलेक्शन नहीं लड़ना तो उनको पता नहीं है कि ये क्या होगा। लेकिन अब आपको मैं बताऊं कि ऑपोजिशन जिस नहज पे पहुंच चुकी है, अगर ऑपोजिशन इसको आगे लेके नहीं जाती तो फिर ऑपोजिशन अगले सात साल कुछ नहीं कर सकेगी। ये भी मैं आपको बता दूं, उनको भी अपनी टाइमलाइंस पता है। और इसलिए maulana और नवाज शरीफ खास तौर पे बहुत ज्यादा इस पे भड़के हुए हैं। सवाल ये पैदा होता है कि मुल्क को जो नुकसानात हो रहे हैं और इस तरह की हरकतों से जो हमारी मईशत को नुकसान होंगे, क्या वो इस अपोजिशन का मुल्क नहीं है? क्या वो इन लोगों के बच्चे यहाँ पे नहीं है? हो सकता है बहुतों के बच्चे बाहर हों, लेकिन यह है कि नुकसान तो फिर इस मुल्क और कौम का है ना, नुकसान तो और किसी का
मुबशर, आपने एक हवाला मैंने पहले दिया था कि वो बैक ट्रैक पॉलिसी जो है उसकी भी बात हो रही है। आपने मोहम्मद अली दुरानी को बिल्कुल ही रेडिक्यूल कर दिया और कहा कि ये कौन होते हैं, लेकिन माजी में मुझे अच्छी तरह से याद है कि आपने एक प्रोग्राम में ये कहा था कि ये भी उन्हीं के नुमाइंदे हैं जो अक्सर इस मुल्क के अंदर तकदीर बदलते हैं सियासी जमातों की। वो उस पर तफसील से तो हम नहीं जाएंगे, लेकिन आप समझते हैं कि ये अपने इनिशिएटिव के ऊपर बगाड़ा साहब ने भेज दिया है, या आप मेरी इस बात से इत्तफाक करेंगे कि शायद एस्टेब्लिशमेंट भी अब चाह रही है कि कोई ना कोई बातचीत का रास्ता निकलना चाहिए?
नहीं। जी हाँ,
मुझे तो यूँ दिखाई देता है कि हुकूमत जो है अब थोड़ा सा पीछे हट रही है। बड़ी अजीब सी बात मैं कर रहा हूँ, लेकिन मुझे ऐसे यानी इंडिकेटर्स मिल रहे हैं कि इमरान खान साहब जिस तरह की गुफ्तगू कर रहे हैं कि कोई भी जो इन्हें एन आर ओ देगा वो गद्दार होगा। भाई या तो तुम कह रहे हो कि मैं दूंगा, या फिर तुम कह रहे हो कि मैं नहीं दूंगा, या फिर आपको पता है कौन देते हैं एन आर ओज, तो आप ये किसके हवाले से बात कर रहे हैं कि वो गद्दार किसको कह रहे हैं?
देखिए जी, बात यह है कि गद्दार तो हर वो आदमी होगा जो उनसे एग्री नहीं करेगा, है तो उनकी पॉइंट। लेकिन एनआरओ अब आप समझ लें है क्या, और ऑपोजिशन अब एनआरओ नहीं लेना चाहती। हुकूमत चाहती है कि ऑपोजिशन एनआरओ ले और यानी
ये सारी की सारी गवर्नमेंट की स्ट्रेटजी आपने अंडू कर दी है इस एक जुमले से,
मैं आपको बता रहा हूँ, ऑपोजिशन नहीं चाहती। अब एनआरओ में क्या है, आप सबके सामने जो ऑपोजिशन कह चुकी है नैब इस्लाहात, देखें ऑपोजिशन ने तो नैब में जितनी तकलीफ थी वो उठा ली उठा ली। वो तो कहते हैं अब दो साल भी गुजर ही जाएंगे ना, जैसे तैसे को हम केसेस वैसे।
और फिर पीआईजी की बारी आएगी।
अब तो बारी है पीटीआई वालों की, उन्होंने नैब के हाथों में, हाँ, तो हम उनको अब अब नैब को हम क्यों गैर फ़आल करें, अब नैब के दांत क्यों हम उसको जो है तोड़ें और उनको हल्का करें। तो एनआरओ तो अब डिफरेंट है और उसको आप छोड़ दें। अब एनआरओ की बात करना जो है ना वो गलत बात होगा, वो कोई जायज बात नहीं होगा।
लेकिन मुबशर, मुझे अपनी अपनी बात का जवाब नहीं मिल रहा, मुझे अपनी बात का जवाब नहीं मिल रहा।
इस वक्त आपने देखना ये है,
मैं ये कहता हूँ कि ठीक है, इस वक्त हमारे पास कोई नवाबज़ादा नसरुल्लाह जैसा बंदा नहीं है जो अपोजिशन की तहरीक को कोई एक सही रंग दे सके, को इंगेज कर सके, ये तो ठीक है। एक चौधरी शुजात साहब हैं, उनकी सेहत के मसाइल हैं। मैं कहता हूँ अगर ये डायलॉग शुरू होने जा भी रहा है या एस्टेब्लिशमेंट आमादगी ज़ाहिर कर देती है कि आइए जी आप हमसे बात करें, तो who do you think will lead it? ये तो स्टेक होल्डर जो हैं ये तो दूसरे की बात सुनने के लिए आमादा नज़र नहीं आते। मेरा ख्याल ये है कि कहीं ना कहीं से कोई ना कोई रास्ता मुबशर नहीं निकलेगा अगर, तो ये सियासी बहरान जो है ये इस रियासत का तो बेड़ा गर्क कर देगा। ये do you agree with me?
बिल्कुल होगा और मैं I agree with you. और बहुत बड़ा एक लॉस हुआ है हाल ही में, वो जनाब ज़फरुल्लाह जमाली साहब की जो डेथ है और इंतकाल है, he could have played a very important role at this time. और चौधरी शुजात वाहिद आदमी अब रह गए हैं कि जिनके इर्द गिर्द सारे रैली हो सकते हैं। लेकिन देखें, बात है कि ऑपोजिशन और गवर्नमेंट के बीच में अभी ये तो डिस्कस कर लें कि पॉइंट क्या होगा जिस पे रैली करेंगे और जिस पे एजेंडा होगा या ग्रैंड डायलॉग होगा। गवर्नमेंट का डायलॉग और है, ऑपोजिशन का डायलॉग और है। मुझे अभी भी मैं कायम हूँ, जनवरी का महीना जो है मुझे बड़ा सख्त महीना लग रहा है एंड पोस्ट फिफ्टींथ ऑफ जनवरी मैं आपको बता सकता हूँ इस मुल्क में बहुत गर्मी होगी, सियासत में बड़ी हिद्दत होगी और ये आसान से दबने वाली तहरीक नहीं होगी और इसमें कुछ भी हो सकता है। खुदा न खास्ता मॉडल टाउन जैसा कोई वाकया रिपीट हो गया तो फिर अल अमान अल हफीज, मैं आपको बताऊं, फिर बहुत लोगों के फ्यूचर्स जो है यहाँ दाव पे लगेंगे।
एक मेरे ख्याल से और चीज़ जिसकी तरफ तवज्जो जो है बहुत ज़रूरी है मेरे ख्याल से, मैं तो इस बात पे कायल हूँ कि हुकूमत जो है वो अब ख़ुद तो जिस तरह से अपना दिफा कर रही है वो अपनी जगह है, लेकिन जिन चीज़ों पर वो कायम है, यानी जो इत्तेहादियों के वोट थे उनके ऊपर ये मांगे तांगे की हुकूमत का ताना जो दिया जाता है वो मेरे ख्याल से बहुत हद तक इसलिए दुरुस्त है कि उनके एलाइज में से एक अताउल्ला, I am sorry Ataullah तो उनके वालिद थे, अख्तर मैंगल साहब तो वैसे ही अलहदा हो गए। उसके बाद एम क्यू एम ने जो धमकियाँ दी हैं पिछले दो तीन दिनों के अंदर, खालिद महमूद सिद्दीकी साहब ने, वो भी आपने सुन ली होंगी। फिर उसके बाद आप देखें परवेज़ इलाही साहब जो है उनकी काफ लीग जो है उसकी रिजर्वेशन भी आपके भी सामने है, मेरे भी सामने है। तो मुझे तो यूँ दिखाई दे रहा है कि हुकूमत जो है वो किसी न किसी से इस पूरे सिनारियो में वीकन ज़रूर हुई है। और ये भी
नहीं नहीं नहीं, ये काफ लीग काफ लीग और एमक्यूएम को मैं इस तरह मैं लिफ्ट नहीं करा रहा, ये एक एक सेनेट की सीट मांग रहे हैं। ये जब सेनेट का इलेक्शन है उससे पहले जो है सारे अपना एक रेट निकाल रहे होते हैं और वो आपको पता है बुकीज जो होते हैं वो हर एक को बता रहे होते हैं किसका क्या निकलेगा। एक एक सेनेट की इनको सीट मिल जाएगी, कुछ हो जाएगा और आप सारे इनके एमक्यूएम कौन सी हुकूमत के सामने खड़ी होगी जी?
मेरे ख्याल से जब हुकूमत जो है उसको इतनी मज़ाहमत का सामना हो, उसकी जो अपोजिशन है वो इस हद तक कन्फ्रंटल पोजीशन लिए हुए हो, हाल में अगर इत्तेहादी भी थोड़ा सा हिलचुल करने लगें या अपनी जगह छोड़ने लगे तो बहुत खौफनाक सूरत हाल पैदा हो जाती है।
और काफ लीग जब तक
नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, mubashir luqman साहब हमारे साथ हैं। इस वक्त ब्रेक पर एक चलते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे तो इस गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। Welcome back नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला जो है जहां हमने छोड़ा था वहीं से शुरू करते हैं, लेकिन और भी मौजू और भी मौज़ूआत हैं, उसकी तरफ भी हमें पलटना है। मुबशर, एक बात जो है वो मैं बिल्कुल बड़े दबंग अल्फाज में कहना चाहता हूँ, वो ये कि हुकूमत अगर सिर्फ टीवी शोज़ में बैठ के अपने आप को डिफेंड करने के के की जो आदत है उसको जारी रखेगी और कंक्रीट डिसीजन नहीं होंगे, एंगेज करने की तरफ नहीं आएंगे, तो नुकसान तो हुकूमत का जो है वो हमें थड़े पे नज़र आ रहा है कि ये होगा। अब आप
तो मैं ऐसा करते हैं ना कि हुकूमत का नुकसान होगा, मैं इमरान खान को एक मशवरा दे देता हूँ, दुबई से ही भेज देता हूँ उनको कि आप हैं, रऊफ क्लासरा है, मोहम्मद मालिक हैं, ये हुकूमत तीन चार एंकर्स के हवाले कर दे और खुद घर चला जाए। एंकरों को ज्यादा पता है हुकूमत कैसे चलनी है, तजियाकारों को ज्यादा पता है। अरे बाबा उसको काम तो करने देना यार उस आदमी को, <laughs> उसको काम तो करने दे।
एक मिनट एक मिनट एक मिनट, आगे नहीं, आगे, एक मिनट एक मिनट एक मिनट नहीं, मेरे ख्याल से आपको तजर्बा है, आप हुकूमत में रहे हुए हैं, आपको वो चस्का भी है, इसलिए आप ऐसे करें अपने हाथ में ले लें हुकूमत, ताकि कम से कम इमरान खान साहब इसको बेहतर चला सके।
मैं, मैंने तो की भी है, मुझे की भी है, मैं अल्हम्दुलिल्लाह मैं <coughs> फर्क आपको मैं बताता हूँ।
जी,
Now there is a difference. आपने और मैंने मिलकर, इस अवाम ने मिलकर हुकूमत इमरान के हाथ में दी है। अवाम ही इमरान से हुकूमत ले सकती है, मैं या आप ले नहीं सकते इंफरादी तौर पर।
पहली बात तो यह है कि मुबशर यार जितनी अवाम ने दी है ना ये हुकूमत, ये एक बड़ी तवील बहस है, बहुत ही लंबी हो जाएगी।
ये फर्क सर ऐसा ही होता है। अगर इमरान सिलेक्टेड है तो मियाँ साहब ने क्या को सीएसएस के इम्तिहान दे के आए थे हुकूमत में? क्या बातें कर रहे हैं सर आप अपना?
देख देखिए C S C S का इम्तिहान तो दे के आए थे या नहीं आए थे, लेकिन जो उनको लेके आए थे उनके खिलाफ अलम बगावत भी उसी ने बुलंद किया है, और एक दफ़ा नहीं किया, तीन चार दफ़ा किया है।
मेरा तो सलाब में बहते हुए आ गए थे वो, चार बारी आए थे वो, किस तरह आ गए थे? रुड़ के आ गए थे। नहीं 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 नहीं, नहीं ये बात सुने, 22 साल की जद्दोजहद है और हर आदमी जानता है कि उसने स्ट्रगल किया है, जद्दोजहद किया है, कॉम्प्रोमाइज नहीं किया। और इमरान खान का सबसे बड़ा एहसान है, एक हाथ से उसने एक बॉल कराई है, उसने मियाँ साहब को, जरदारी साहब को, fazal ur rehman साहब को, असफंदियार वली को, अचकजई को, सबको क्लीन बोल्ड कर दिया।
ये एक एक्सपर्ट बॉलर, ये एक एक्सपर्ट बॉलर ने नहीं कराई, ये गेंद जिन्होंने कराई है, they were not the cricket players, they are somebody else.
Sir वो आप ये देख लें कि बहरहाल वो ऐसी गेंद स्विंग हुई है कि वो जिस तरह ड्रिबल करती हुई हर एक को बोल्ड करके चली गई है।
उसके ऊपर बात जो है जी, और इस वक्त जो बाउंसर पड़ रहे हैं उसको भी सामना करने के लिए हर बॉल लेफ्ट की जा रही है, इससे भी गुजारा होने वाला नहीं है।
ये सबसे बड़ा एहसान है। ठीक है, वो डक कर लेगा सर, इमरान को ये पता है कि फरवरी एंड तक अगर उसने आराम से चुपचाप गुजार लिया तो फिर आप उसकी हुकूमत को कुछ नहीं कर सकते, और इसीलिए ऑपोजिशन ज्यादा एक्टिव हुई हुई है कि जो कुछ करना है उन्होंने।
अब मेरा ख्याल से अगर आपने ये अगर आपने उनकी हुकूमत को मजबूत रखना है तो खुदा के लिए आप ले लें एक वजारत फिर यार, एक दफ़ा पहले भी ली थी आपने, इस दफ़ा भी ले लें ताकि उनके हाथ मजबूत हों और वो इस क्राइसिस से निकल आए।
मेरे पास पहले बुखारी साहब करेक्शन में कर दूं, चार वजारतें थी, एक नहीं चार थी।
हाँ हाँ मुझे पता है, मुझे इसीलिए तो कह रहा हूँ तजर्बा है आपके पास, तजर्बा है, हमारे पास तो ऐसा कोई तजर्बा नहीं है।
अच्छा, और दूसरी बात, दूसरी दूसरी बात प्रॉब्लम है कि इस वक्त इस वक्त जो है ना, मैं तो बाहर बाहर बैठा हूँ पाकिस्तान से, लेकिन आपको एक फैक्ट बता देता हूँ और एक बड़ी बड़ी इंटरेस्टिंग बात आपको बता देता हूँ कि जो ऑपोजिशन कर रही है ये भी जमहूरियत नहीं है, ये भी जमहूरियत नहीं है। ऑपोजिशन अपनी गलत कारियों को छुपाने के लिए जो है वो कर रही है ताकि उसके ऊपर केसेस जो है वो ईज आउट हो जाएं, केसेस ज्यादा हो ना। और अगर आज आप मियाँ साहब को कह दें कि यार तुम्हारा वो अकामे वाला केस खत्म कर देते हैं और तुम इलेक्शन लड़ने के काबिल हो, तो सारी भूख निकल जाएगी, सारी ऑपोजिशन खत्म हो जाएगी, सब अच्छा हो जाएगा। और वो जमहूरियत के नाम पे maulana fazal ur rehman को कहें कश्मीर कमेटी का सरबराह बना देते हैं, मौलाना भी भूल जाएंगे।
असल में हम ये आराम से भूल जाते हैं मुबशर, मुबशर मैं आपको एक बात बताऊं, हम आराम से भूल जाते हैं कि जिस जिस अवाम ने वोट दे के इन्हें हुकूमत में लाया है वो उतने ही almost nearly close to that figure vote दे के अपोजिशन वाले लोग भी अल्लाह वास्ते की चिटें लेके नहीं बैठे हैं, वो भी अवाम के वोट से वहाँ गए हुए हैं।
और आप कोई बात नहीं सर, डोनाल्ड ट्रंप भी यही कहता था, उससे पहले हिलरी क्लिंटन ने भी यही कहा था कि मेरे पास पॉपुलर वोट है, उनका होगा इलेक्टोरल वोट इसके पास है, पॉपुलर वोट does not count.
नहीं, वो मेरे ख्याल से वोट वही होता है जो इमरान खान को मिले, बाकी तो पर्चियाँ हैं ना,
नहीं सर, आप ना तो आप देखें ना कि बाइडन को ब्रूसली ने आके वोट डाला है, एल्विस प्रेस्ली ने डाला है, को मरे हुए वोट पड़ गए सर। वोट भी तो जिंदा लोग ही डालते हैं ना, ये बात नहीं है।
और जिंदा लोग ही डाल के वोट जो है अपोजिशन को ऐवानों तक लेके आते हैं।
आप ऐसा सर जी, आपको एक बात बताऊं, आपको एक बात बताऊं कि वोट सिर्फ वही सही है जो पीपल्स पार्टी को, नून लीग को पड़ेगा, उसके अलावा जिसको पड़ेगा वो वोट जाली है, दो नंबर है।
मेरे ख्याल से
ये जमहूरियत है आप लोगों की, यानी कमाल है यार।
देखिए ये जमहूरियत की इंटरप्रे जमहूरियत की इंटरप्रिटेशन जो है ना वो कभी भी अवाम को नहीं करने दी गई, ये हमेशा एस्टेब्लिशमेंट करती है कि जमहूरियत क्या है क्या नहीं है।
ये तो कोई मेरे नजदीक तो जमहूरियत, यानी मेरे नजदीक के मियाँ साहब को निकालो तो मियाँ साहब की बेटी को ले आओ, उसको निकालो तो उनके भाई को ले आओ, उसको निकालो तो उनके समधी को ले आओ, ये जमहूरियत है।
देखिए गुजारिश ये है, गुजारिश ये है मुबशर, वोट देने वालों को आप गाली देने का हक नहीं रखते, वो जिसको भी वोट दे के लाएंगे ऐवानों तक उसको आपको बर्दाश्त करना पड़ेगा, यही जमहूरियत है।
आफरीन है बुखारी साहब। अगर देंगे, अगर देंगे, लेकिन आप, आपको मैं एक बात बताऊं, ये भी तो एक कमाल उसने इत्तेफाक है ना हमारे लोगों का कि जब कुल्हाड़ी लकड़ी या दरख्त काटती है तो दरख्त समझता है कि ये मेरा हमदर्द है क्योंकि लकड़ी का है ये सारी कुल्हाड़ी, और आगे लोहा का होता है जो काट रहा होता है सारा। तो वो भी वो भी अवाम के वोट के जो लोग हैं जवाब दे हैं, जो उसी अवाम को लूट रहे होते हैं, और उनसे अगर अवाम समझे कि यही हमारे सेवियर्स हैं तो वो भी बदनसीबी की बात है।
बाबा कुहाड़ी से दरख्त काटने वाले फिर थोड़ी सी रियायत कर देते हैं, जो आरी लेके तना काट देते हैं उनके बारे में भी कभी बात करेंगे।
लेकिन
मेरा ख्याल है अगले मौजू की तरफ बढ़ते हैं। देखिए जनाब, पंजाब जो है वो आजकल कहते हैं कि जराइम का गढ़ है। वहाँ पर चार पाँच छः आईजीज़ की कुर्बानी दी जा चुकी है। कितने सेक्रेटरी बदले हैं उनकी तो अब तादाद भी याद नहीं है।
हम्म
वसीम अकरम प्लस सब यहाँ मौजूद हैं।
इसलिए जराइम हो रहे हैं ना कि ग्यारह हजार लोग आपके अजीम शान जलसे में आए थे और तीफी भट्ट साहब की अहलिया फौत हो गई थी, ज्यादा लोग आ गए थे, खुदा का खौफ करके।
सुन तो लें, पहले सुन तो लें, पहले सुन तो लें वसीम अकरम, पहले सुन लें, पहले सुन तो लें, पहले सुन तो लें। मैं थोड़ी कह रहा हूँ ये ये तो आपके फिगर्स कह रहे हैं, ये तो आपकी हुकूमत के फिगर्स कह रहे हैं।
हाँ हम्म
तो सीसीपीओ साहब जो है वो प्राइम मिनिस्टर साहब की मर्जी के आए थे, उन्होंने कहा था मैं यहाँ पर हर चीज़ ठीक कर दूंगा। वसीम अकरम प्लस साहब की जो गवर्नेंस है उसका कोई जवाब नहीं है। इसके बावजूद जिस नौइयत के जराइम हो रहे हैं, मुझे याद है ज़ैनब का वाक़या हुआ था कसूर के अंदर और जाके पूरी पीटीआई की क़यादत बैठ गई थी वहाँ के, ऐसा जुल्म कभी पहले हुआ नहीं है। उसके बाद से कुछ तेरह केसेस हुए के पी के में और पंजाब में तो ये एक सीरीज़ शुरू है, एक दिन के अंदर ये तीन वाक़यात मेरे सामने रखे हुए हैं। तो ये मुबशर, इसके ऊपर तो हम मेरे ख्याल से इत्तफाक किए बगैर नहीं रह सकते। इसके अंदर तो कोई पॉइंट स्कोरिंग है ही नहीं कि अगर छोटी बच्चियां इसी तरह से अगवा होकर कत्ल होती रहेंगी।
नहीं है। प्रॉब्लम यह है, प्रॉब्लम यह है बुखारी साहब कि मैं तो बड़ा क्लियर हूँ और मैं आ, मियाँ साहब की हुकूमत में भी ये कह रहा था, मियाँ शहबाज शरीफ साहब से ज़ाती बात पे मैंने ये कहा था, मैंने इमरान खान को भी ये बात की थी कि जब तक चाइल्ड मोलेस्टर और रेपिस्ट जो है उसको कैपिटल पनिशमेंट नहीं होगी, ये जराइम कम नहीं होंगे। और इनको तो दरख्तों से टांगना चाहिए, इनको जेलों के अंदर नहीं टांगना चाहिए और इनकी लाश टंगी रहनी चाहिए ताकि सारी दुनिया को पता चले कि हम चाइल्ड मोलेस्टर के साथ किस तरह का सलूक करते हैं।
आपका आपका मशवरा बहुत ठीक हो सकता है, लेकिन हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब की रिजर्वेशन ये हैं कि अगर हम ये करेंगे तो एफ ए टी एफ का क्या बनेगा, अगर हम ये करेंगे तो I am F के लोन्स का क्या बनेगा।
एफ ए टी एफ का उससे कोई ताल्लुक नहीं है, एफ ए टी एफ का मेरा नहीं ख्याल को हाँ
सुन लेना, मैं बताता हूँ क्या ताल्लुक है ना वहाँ पर। ये ये मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि अगर हम इस तरह की मजबूरियों को जवाज़ बना के कैपिटल पनिशमेंट की बजाय कोई कास्ट्रेशन की उसमें जा रहा है, कोई कुछ और कह रहा है, कोई कुछ और कह रहा है, आपकी बात तो बिल्कुल ठीक है, आपकी बात तो बिल्कुल ठीक है, लेकिन इस पर अमल कौन करेगा?
भाई कुर्बानी का बकरा थोड़ी ले रहे हैं। अब प्रॉब्लम यह है कि उमर शेख जैसे बंदे की जो अपॉइंटमेंट है, मैं उस पर भी एग्री नहीं करता कि हम इतनी पावर्स दे दें एक आदमी को कि जनाब वो एक्स्ट्रा जुडिशल कहीं ना कहीं हो जाए। हमें इंस्टीट्यूशंस को स्ट्रांग करना है और पुलिस दो साल में, ये मैं आपसे एग्री कर रहा हूँ, दो साल में पुलिस कमजोर हुई है, स्ट्रांग नहीं हुई। जितने आईजी बदल चुके हैं, जितने एसएसपी बदल चुके हैं, जितने एसपी इसके तबादले हो चुके हैं, उसमें एफिशिएंसी नहीं हो सकती।
आ, मेरे ख्याल से नाज़रीन गुफ्तगू जो है उसका सिलसिला जारी है। आ, एक जी
लेकिन एक बात मैं बताऊं, एक बात मैं एक बात मैं जरूर करूंगा कि क्राइम जो है ना वो ऑपोजिशन और हुकूमत और हर आदमी का कॉमन मसला है, और अगर हमने इसके ऊपर रिलैक्स्ड होना है क्राइम के ऊपर, तो फिर जुराइम ख़त्म नहीं हो सकते, कम होना तो बड़ी दूर की बात है।
जी
हमें कैपिटल पनिशमेंट्स को आ, करना पड़ेगा, सख्त करना पड़ेगा और जुर्म तोड़ने वाले के साथ सख्ती के साथ हमें आ, अमल करना
मेरे ख्याल से मुबशर अगर हम रिकॉल कर लें अपने नाजरीन के की तवज्जो के लिए कि ज़ियाउल हक ने एक पप्पू केस आपको याद होगा, बहुत मशहूर हुआ था, जिसके चारों मुलजमों को सरेआम फांसी दे के उनकी लाशें लटका दी गई थी। इसी तरह से हम देख रहे हैं कि हमारे पड़ोसी मुल्क में ईरान में भी इस नौइयत के वाक़यात हुए हैं, सऊदी अरब में इस किस्म के वाक़यात होते हैं, तो उनको ऐसी इबरतनाक सज़ा दी जाती है गर्दनें काट काट के कि फिर।
इसमें सऊदी अरेबिया का तो मैं फ़ैन हूँ। चोर के हाथ काट दो, आइंदा डेढ़ साल तक चोरी कोई नहीं करता। एक रेपिस्ट को संगसार कर दो, आइंदा यानी को तीन साल तक को रेप का बा, बात नहीं होती। इस पे तो वो बिल्कुल सही है, उनकी कई बातों से मैं इख्तलाफ कर सकता हूँ, इस पे तो मैं उनके साथ।
लेकिन बहरहाल ये बात अपनी जगह तय है कि पंजाब में बढ़ते हुए क्राइम की तरफ अगर फौरी तौर पर तवज्जो नहीं दी जाती है तो ये खौफनाक सूरत हाल इसकी बन जाएगी। स्ट्रीट क्राइम जो है उसमें भी इजाफ़ा हो रहा है, तो हम तवक्को ही कर सकते हैं इस प्रोग्राम की वसातत से प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब से भी, जो उनके वसीम अकरम प्लस हैं उनसे भी, और जो एक अजीम सी सी पी ओ साहब हैं उनसे भी, कि खुदा के लिए स्ट्रीट क्राइम की तरफ और ये इस नौइयत के जो क्राइम है जिसमें बच्चियों को अगवा करके उनके साथ ज़्यादती करके कत्ल किया जा रहा है, इसके ऊपर फौरी तवज्जो दें, फोकस करके बैठ जाएं कि जब तक इनके मुलजमों को कैफरे किरदार तक नहीं पहुंचाया जाएगा चैन से नहीं बैठेंगे, तभी ये सूरत हाल जो है इसमें इसके ऊपर काबू पाने का इम्कान जो है वो वाज़ेह हो सकता है। नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला जो है वो हम आखिरी मरहले में बात करेंगे कश्मीर के मुसलमानों के साथ जो कुछ हो रहा है और जिस तरह से उन्हें अगवा करके कत्ल किया जा रहा है और जिस तरह से आलमी ज़मीर जो है उसके ऊपर खामोश है। mubashir luqman साहब का बड़ा फेवरेट सब्जेक्ट है ये, और मेरे ख्याल से हर पाकिस्तानी जो है जिसके दिल में वो बात बसी हुई है जो हमारे कायद ने कहा था कि कश्मीर जो है ये हमारी शहरग है, वो इसी तरह से सोचेगा। वापस आएंगे ब्रेक से तो इस पर बात करते हैं, जाते हैं एक ब्रेक के लिए। Welcome back नाज़रीन। हम जैसा मैंने कहा था कि हम बात करेंगे कश्मीरी मुसलमानों के साथ और ख़ास तौर से वहाँ के नौजवानों के साथ जो रवैया इख्तियार किए हुए हैं भारत की काबज़ काबज़ अफवाज, और जिस तरीके से उन्हें अगवा करके शहीद करने का सिलसिला जो है वो जारी है बग़ैर किसी रुकावट के, कोई आवाज़ नहीं उठा रहा, आलमी ज़मीर खामोश है। ख़ुद पाकिस्तान के अंदर भी मैं समझता हूँ हुकूमत ने भी वो कुछ नहीं किया जो हमें करना चाहिए। हमारी अपोजिशन की जमातें जो हैं, किसी को इस्तीफ़ों की पड़ी है, किसी को लॉन्ग मार्च की पड़ी है, किसी को कुछ पड़ी है, लेकिन कोई भी कश्मीरियों के हवाले से बात करने के लिए अपनी इन पब्लिक रैलीज़ में जो वो हो रही हैं मुख्तलिफ़ शहरों में, उनमें बात करने के लिए आमादा नहीं है। मुबशर, मैं दो तीन बातें अर्ज़ कर दूँ इससे पहले कि आपके फ़्लोर पर चली जाए गुफ्तगू। हमने, और मुझे इसका क्रेडिट देना चाहिए इमरान खान साहब की वो यूनाइटेड नेशन की स्पीच जो थी कश्मीरियों के हवाले से, ख़ास तौर से वहाँ जो मज़ालिम ढाए जा रहे हैं, उसके बाद हमने पांच कैपिटल को डॉसियर्स भेजे थे जिसमें हमने वो सारे सबूत भी रखे थे और सारा जो कश्मीर में जुल्म व सितम का जो सिलसिला जारी है उसके हवाले से उनको एनलाइटन करने की कोशिश की थी, लेकिन फॉलो अप उसका हुआ या नहीं हुआ। उसके बाद से कश्मीर कमेटी चली है, fazal ur rehman साहब तो ऐश करते थे, दौरे करते थे। जो इस वक्त कश्मीर कमेटी है जो ख़ास तौर से फ़ख़र इमाम साहब के की निगरानी में थी और अब वो शहरियार अफरीदी साहब के ज़िम्मे है। उन्होंने क्या किया इसके बारे में, ये हम बहुत तकलीफ़ से मुझे ये कहना पड़ रहा है कि ये कश्मीर कमेटी जो है ये उसी तरह की इम्पोर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है जिस तरह से ओ आई सी जो है कश्मीर के हवाले से, बावजूद वहाँ पर एक कॉन्टैक्ट ग्रुप भी बना हुआ है, लेकिन हिंदुस्तान को नाराज़ न करने का जो एक ख्वाहिश है सऊदी क़यादत की, उसकी वजह से वहाँ भी कुछ नहीं हो रहा। मुबशर, ये कब तक हम ये क्रिमिनल खामोशी और इनएक्शन का शिकार रहेंगे?
की बात करें ना, ये तो है ना क्रिमिनल, क्योंकि हम क्रिमिनल्स हैं इस मामले में, कश्मीर के मामले में। आपके मियाँ साहब तो कहते हैं हमारा सब कुछ एक है, बस एक पतली सी लकीर है जो बॉर्डर बना हुआ है, और वो तो इंडिया से मोहब्बतों में मरे जाते हैं। कभी वो मोदी की बीवी को, वालदा को साड़ियाँ भेज रहे हैं, कभी उसको आमों की पेटियां भेज रहे हैं, कभी पौने दो सौ लोग जो है बगैर वीज़ा के आ रहे हैं।
लेकिन मुबशर, आपको ये तो याद है ना कि उनके इस रवैये और उनकी इस गुफ्तगू के ऊपर कितना रद्द अमल आया था।
वही अजीत देओल वगैरह था जिसको मियाँ साहब ने बगैर वीजे के बुलवाया था, जो कश्मीर का कातिल है और आर्टिकल 370 का कातिल है। ओआईसी को तो कह दिया आपने, ओआईसी ने तो एक पोर्टेंट किस्म की स्टेटमेंट तो दी है ना कश्मीर के ऊपर। आपकी ऑपोजिशन ने तो एक भी नहीं दी। सात जलसे हो गए हैं आपके, आठवां जलसा होने जा रहा है, परसों मीटिंग होने जा रही है आपकी आ, आ, पूरी पीडीएम की। ये वो कश्मीर के ऊपर कभी कोई लॉन्ग मार्च नहीं हुई।
मगर मुबशर, मुझे आप ये बताएं कि आपने किसी के मुंह से तारीफ भी सुनी है नवाज शरीफ साहब के उस बयान की जिसका आपने हवाला दिया है, जब उन्होंने कहा था कि सब कुछ हमारा एक है?
नहीं, लेकिन उन्होंने तो दिया ना। मैं तो ये बात कर रहा हूँ, उनकी नाअहली के लिए वो बयान काफी है उनको नाअहल करने के लिए। वो पाकिस्तान के हुक्मरान नहीं हो सकते जो कश्मीर के मतलब इस तरह कॉम्प्रोमाइज कर ले, सौदा कर ले, जो बगैर वीज़ों के।
मेरे ख्याल से मेरे ख्याल से वज़ीर वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने जिस इज़्तिराब का मुज़ाहिरा का इजहार किया है और जिस तरीके से उन्होंने आलमी ज़मीर जो है उसको झंझोड़ने के, जी
शाह महमूद का भी आपको बता दूं, शाह महमूद की भी आपको एक बात बता दूं, वो भी सही नहीं कर रहे, नहीं कर रहे। आपको मैं रीजन बता दूं, कश्मीर के ऊपर हम सारे नलायक हैं। मैं आज सुबह को मैंने कहा मैं अपने हाई कमीशन में फ़ोन करूं पाकिस्तान के और उनसे पूछूं कि ये कोविड के रिजल्ट हमें कितनी देर तक आ जाएंगे, तो वो हमें एडवाइस करेंगे। तो पता चला हाई कमीशन में आई कोई नहीं। क्यों नहीं है? साढ़े तीन महीने से हाई कमिश्नर ही कोई नहीं अपॉइंट हुआ हुआ। साढ़े तीन महीने से हाई कमिश्नर नहीं अपॉइंट हुआ हुआ, कोई हाई कमीशन में आता ही नहीं, वहां पे है ही नहीं, वहां पे एक लॉन्ग वेकेशन चल रही है, लोग कोविड का बहाना करके ये करके अपने अपने कारोबारों में लगे हुए हैं और काम कर रहे हैं।
ये आप अंदाज़ा करें मुबशर, जहाँ पर आप तशरीफ़ रखते हैं इस वक्त, जहाँ आप पर इस वक्त हैं, उस जैसा अहम मुल्क जिससे हमारे ताल्लुकात आज एक अजीब व गरीब नौइयत इख्तियार किए हुए हैं।
जी प्रिसाइसली, और इसलिए अजीब और गरीब है कि आप उधर बैठ के हवा में स्टेटमेंट दे रहे हैं, इधर को उनको समझाने वाला नहीं है।
आप मुझे ये बताइए कि इस
प्रॉब्लम ये है, प्रॉब्लम ये है कि हमारी हुकूमत क्या, हमारी ऑपोजिशन क्या, कश्मीर के ऊपर मैं दोनों को देख रहा हूँ बैकफुट पे है, दोनों की प्रायोरिटी नहीं है और दोनों जो है इसके ऊपर, यानी आप ये कह देना कि आज हम कश्मीर डे मनाएंगे उससे क्या फर्क पड़ेगा, आज हम काली पट्टी पहनेंगे बैंड में उससे क्या फर्क पड़ेगा।
क्या फर्क पड़ेगा उससे इंडिया को?
लेकिन मुबशर, मैं आपके साथ शेयर करता चलूँ, जो रिएक्शन हमारी इस बेहिसी के ऊपर ऑल पार्टीज़ हुर्रियत कॉन्फ्रेंस का है, वहाँ के लीडरों ने अब पाकिस्तान की क़यादत की तरफ देखना शुरू देखना जो है वो बंद कर दिया। आपको याद है ना कि कोई भी एक्टिविटी होती थी हिंदुस्तान की तरफ से, किसी किस्म के नेगेटिव इकदाम किए जाते थे, तो एक भरपूर आवाज़ उठती थी पाकिस्तान की क़यादत की तरफ से, चाहे वो सियासी है, चाहे वो डिप्लोमेटिक फॉरेन ऑफिस की आवाज़ होती थी। यार ये आवाज़ें ख़त्म हो जाएंगी मुबशर, तो हम कहाँ खड़े हैं कश्मीर के हवाले से?
अब आपको पता है कि चौथा एक स्टेक होल्डर बन गया कश्मीर का, whether we like it or we don't, वो है चाइना। चाइना भी अब चौथा स्टेक होल्डर है कश्मीर का, इंडिया, पाकिस्तान और कश्मीर की अवाम और अब चाइना। तो हम इस तरह से अगर लेतोलाल करते रहेंगे तो पांचवा छठा स्टेक होल्डर भी पैदा हो जाएगा और हम पे बैकफुट पे होते रहेंगे। प्रॉब्लम है पहले आप ये
चाइना के स्टेक होल्डर होने का तो मुझे एतराज़ इसलिए नहीं है कि अगर आपको याद हो 1965 से शुरू कर दें बात, 1971 तक आ जाए, और फिर इस मौके के ऊपर ख़ास तौर से जब उनकी बॉर्डर के क्लैशेस शुरू हुए हैं हिंदुस्तान के साथ, तो कुछ ऐसे इशारे जो हैं उनका हवाला दिया जा सकता है कि पाकिस्तान अगर इस सूरत हाल से फ़ायदा उठाना चाहता हो तो उठा ले। लेकिन हमने
अभी कर सकता था जब लद्दाख पे हुआ सारा कुछ।
हाँ हमने बजाय ये करने के हमने वही काम करने की कोशिश की है जो हिंदुस्तान ने कश्मीर के साथ किया है। और मेरा हवाला जो है वो गिलगित बल्तिस्तान के फ्यूचर के हवाले से है, जो एक कॉन्फ्रेंस हुई थी जी एच क्यू में, वो आपको अच्छी तरह से याद है।
प्रॉब्लम एक और है, आप वो जरूर कर लें, प्रॉब्लम एक और है, उससे इंडिया लेजिटिमाइज हो जाता है या उसके एक्स लेजिटिमाइज हो जाते हैं अगर हम भी वही बात रिपीट करते हैं। तो हमें जो है ना, हमें इसको एक भरपूर तरीके से आगे लेके जाना चाहिए था और कश्मीरी जो है इसमें बहुत ज्यादा उनका इंटरेस्ट सेक्रीफाइस हो रहा है। मसलन मैं आपको एक बात बताता हूँ, आप अपने किसी सियासतदान को भी रैंडम कॉल करके पूछ लें, बड़े से बड़े आदमी को, कि आज कितने दिन हो गए कश्मीर में कर्फ्यू लगा हुआ नहीं हटा, अगर वो बता दे कितने दिन हुए हैं तो मैं ये टीवी बैठ के टेंड कराऊंगा।
मैं आपकी बात से बिल्कुल सौ फीसद एग्री करता हूँ और मुझे इत्तफाक है आपकी बात से।
आप अपने दफ्तर का।
आपकी इस तकलीफ़ और दर्द को मैं ना सिर्फ समझता हूँ बल्कि आपके साथ इसको शेयर करता हूँ। हम तवक्को करते हैं कि इमरान खान साहब जो हैं वो अपने फ़ॉरेन ऑफिस को इस हवाले से जो हदायत जारी करने की ज़रूरत है वो करेंगे ताकि कश्मीर का मसला जो है वो सर्द खाने में ना चला जाए। नाज़रीन, हमने गुफ्तगू की पाकिस्तान को आज जो दरपेश है मसाइल, चाहे वो सियासी हैं, चाहे वो डिप्लोमेटिक हैं, चाहे वो आलमी अरीना के अंदर, आलमी सिनारियो के अंदर हैं। हम ये गुफ्तगू का सिलसिला कल फिर आपके साथ दोबारा शेयर करेंगे। इस वक्त प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो रहा है। अपने मेज़बान salim bokhari को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।